पल्वी पूरी को जमानत मिलने के बाद अब जो है बच्ची की मा ने क्या कहा है? क्या दी है उन्होंने स्टेटमेंट मैं हीना कुमावत फिल्मिंडो पर आपको बताऊंगी? आप सब जानते हैं कि इस पूरे केस में जैसा कि फिल्मिंडो ने आपको सबसे पहले बताया कि बच्ची की मा को भी को एक्क्यूस बनाया गया है यानि कि उनको भी आरूपी बनाया गया है और उन पे भी पॉसको के तहत मुकर्मा दर्ज हुआ है। हाला कि ये बात आपको फिल्मिंडो ने बताए ही कि उनको इंटरेम यानि की अगरिम जमानत मिल चुकी है और वो दो जुलाई तक उनको जो है अगली जमानत के लिए फिर से अप्लाय करना है तो दो जुलाई तक की उनकी अगरिम जमानत है अब पर्ल को बेल मिलने के जो बच्ची है उनकी मा ने शेयर किया इतना ही नहीं उन्होंने ये भी लिखा इसके अलाबा वो कहती है कि मैं इस बात को clear कर देना चाहती हूँ एक बार फिर से कि मैंने कोई कंप्लेन नहीं की है बलकि मैं भी इस पूरे केस में co-accused हूँ और मुझे भी पॉसको के तहत मुकदमा किया गया है सचाई की जीत होगी न्याय ज़रूर मिलेगा तो इस तरीके से अब खुद जो मा है बच्ची की उन्होंने भी इस बात कर खुलासा किया है कि उन पर भी पॉसको के तहत केस हुआ है वो भी co-accused है इसके अलावा वो आगे कहती है कि मैं जो है अपनी मा और सभी का शुक्रियादा करना चाहूंगी जो इस टफ टाइम में मेरे साथ खड़े रहे और सचाई की जीत जरूर होगी तो एक बात तो तह है कि जो बच्ची का पिता है उसे ना सिरफ परल पे बलकी मा पर भी यानि कि बच्ची की मा पर भी केस किया है और आरोप है कि उनको सब कुछ पता था उसके बावजूद जो है वो चुप रही और उसने कोई भी कदम नहीं उठाया तो परल के साथ साथ बच्ची की मा भी पूरे केस में आरोपी है और खुद अब मा ने भी इस बात का खुलासा कर दिया है